दोस्तों हाले में आपने काफी सारी एसी खबरे देखी होगी मीडिया में भी और मैंने भी आपको DLS न्यूज के ओपर बताये था पिछले महिने बर के दोनानी कई अलग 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 राज्य सरकारों की तरब से सिंगल यूज प्लास्टिक को अगले महिने की पहली तारीक यानि की एक जुलाई से पूर्ण तया बेन करने का फेसला लिया गया है मतलब की जो सिंगल यूज प्लास्टिक यानि की एक बार काम में आने वाली जो प्लास्टिक है उस पर परतिबंद लगाए जाएगा अब यहाँ पर तक्रिबन 5-6 ऐसी राजी सरकार हैं जिन्होंने ये आदेश भी जारी कर दिया हैं ये तो अपन देखेंगे कि आखिर किन किन राजी में सिंगल यूज प्लास्टिक 1 जुलाई 2022 से कम्प्लेटली बेन होने जारी हैं लेकिन देखें राजी सरकारों के इस फैसले के बाद केट और व्यापारियों का क्या कहना हैं एक जुलाई नजदे का आते जारी हैं तो व्यापारियों में खलबली बसती जारी हैं और हमारे देश के इंडस्ट्रियल जो हैं व्यापारी उन्होंने पीम मोदी को खत लिखकर एक गुहार भी लगाई है और कहा कि अगर सिंगल यूज प्लास्टिक बेन हो जाएगी तो लाखुन लोग बेरोज़गार हो जाएगे ये केट का भी कहना है कि सिंगल यूज प्लास्टिक पर बेन से व्यापारी परेसान होंगे और कई लोग बेरोज़गार हो जाएगे क्योंकि प्लास्टिक के चीज़ों के निर्मान से भी कई लोगों को रोज़गार मिलता है सिंगल उच प्लास्टिक में दोस्तों ना सिर्फ पॉलिथीन यारे कि यवल पॉलिथीन की थेली नहीं आती हैं बल्कि और वे कई सारी चीज़ें आती हैं तो कहने के मरलब सिंगल उच प्लास्टिक के बेन होने के चलते कई सारे प्लास्टिक के प्लास्टिक प्लास्टिक भी हमारे देश में बंद हो जाएंगे प्लास्टिक के बने डिस्पोजल, प्लास्टिक की कप लेट वगएरा तो इन चीजों के बेन होने से कई सारी फेक्ट्रियां बंद हो जाएगी और जाहिट सी बात है कई सारे लोग भी विरुस्गार हो जाएगी तो Kate ने भी सरकार से ये गुहार लगाई कि फिलाल सिंगल यूज प्लास्टिक पर बेन को टाला जाए केट ने सरकार को चिट्टी लिखते विए अपने पत्र में कहा कि पूरे देश में सिंगल यूज प्लास्टिक का बड़े पेमाने पर इस्तिमाल हो रहा है और इसे में सिंगल लूज प्लास्टिक की बीना वेकल्पिक व्यवस्ता के प्रतिबंद करना व्यापार और उद्योग के लिए बहुत हानिकारक साबित होगा केट का कहना दोस्तों की प्लास्टिक से बनी इन चीजों को बेन करने से पहले इसका विकल्प हमारे पास होना चाहिए इसका अदर ओप्शन होना चाहिए और इसके बाद अगर इसको प्लानिक के साथ बेन करें तो साय देश में तरही तरही नहीं मचेगी बागी तो जाहिर स बात है इतनी सारी प्लास्टिक की चीज़ें जो रोजमर्रा में हमारी देनिक जीवन में काम आती है उनको अगर अच्छानक से बंद कर दिया जाए तो कारोबारियों को तो नुक्षान होगा इसाथ में आम आदमे को भी बहुत जादा परिशानियों का सामना करना पड़ेग तो उनका फिलाल कोई अल्टरनेट नहीं है इसलिए सिंगल यूज प्लास्टिक को बेन करने से पहले स्ट्रो का विकल पाना भी बहुत जरूरी है तो कहने का मतलब बात यही है कुल मिला करके कि एक जुलाई से प्लास्टिक को बेन लगाने की प्रतिबंद लगाने की तैय तो पूरी चल रही है सरकार ने आदेश भी जारी कर दिया कैसारी राज्य सरकार उने आम पब्लिक को नोटिस भी जारी कर दिया लेकिन इसका अधर ऑप्शन इसका अल्टरनेट अभी तक भी हमारे पास नहीं है और इसलिए सरकार को ये कंपनियां पत्र लिक लिक कर फिला रहाने एक जुलाई से थर्माकोल और विश्थारिक पोलिसटा इरीन 500 पुरी तरह से रोगाई जाएगी प्लास्टिक से बने कीरीवें। के काटे। चम्च काटे चया कर VISTA काटे रहारां कर सकेका आद्वी में 20 DANIEL प्लास्टिक की थेलिउंपर भी रोक लगी हुई है जो 120 मायक्रोन तक की थेलिउंपर अब रोक बढ़ जाएगी एक जुलाई 2022 से हाना हिमाचल में अच्छा इसके लाओ देखे उत्राखन सरकार ने भी 55 मायक्रोन की प्लास्टिक पर बेन लगाने का गोस्टना कर दिया हैं एक जुलाई से प्रतिवंदर आग होगा उत्राखन के भी प्लास्टिक बेन की तैयारियां पूरे राज्जी में पूरे प्रदेश में चल रही हैं इस संबंध में वन एवं पर्यावरन मंत्राले के आदेश के बाद सहरी विकां सुभाग ने भी 1080 जारी कर दिये हैं अना जो नई सरकार बनी आम आदमी पार्टी की भगवंत मान सरकार पंजाब के मुक्य मंत्री की तरब से बड़ी गोसना कर दी गई हैं हना तो तीन राजजी तो ये हो गई हिमाचल परदेश उत्राकंड और पंजाब इसके अलावा राज़स्तान सरकार ने भी एक जुलाई से सिंगल उच प्लास्टिक पर बेन के आदेश जारी कर दी हैं पोलिशन कंट्रोल बोर्ड ने इसको लेकर रेक अभियान भी चलाया और खहां कि प्लास्टिक से दूरी है जरूरी प्रदूशन येंतरन बोर्ड और जिला परसासन ने मिलकर प्लास्टिक मुक्त अभियान चल जारी किया था लेकिन व्यापारियों के विरोध के बाद इसको एक साल बढा दिया तो बिहार में भी अभी इस एक जुलाई 2022 तक एक साल हो जाएगा जब तक सरकार ने आदेश को एक्टेंट किया था तो अगर गवर्मेंट कोई रिवाइज दो ओडर जारी नहीं करती है जाहिट से बात है बिहार में भी एक जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक जो है वो बेन हो जाएगी अच्छा हुआ हरियाना में भी प्रसासन का फरबान देखिए एक जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक के भंडारन बिक्री वा इस्तेमाल पर पूरी तरसे रोक ल को लेकर आदेश जारी कर दिये हैं और बाकि इधर अभी प्रोसेस ये भी चल रहे हैं कि केट ने सरकार को जो पत्र लिखा है उस पर सरकार क्या रिवाइश्ड ओर जारी करती हैं के अंदर सरकार के तरब से अगर इसकी तारिक को बढ़ाने के आदेश आ जाते हैं तो इससे आप मुझे कमेंट करके बताईए दोस्तूं के आप कौन से राजे में रहते हैं ताकि मैं आपके राजे के समचार भी आपके मोबाइल तक पहुचा पाऊंगा वीडियो को लाइक और शेयर करना हमारे चैनल डीलस न्यूज को सस्क्राइब करके बेल आइकोन जरूर तबादेना थेंक्यू टेक केर गुडबाई जय हीं जय बारत वंदे मात्रम